साथियों, आज सुप्रीम कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल को बेल दे दिया है। मैं इस पे कोई बातें नहीं करने वाला हूँ। कितने ईमानदार हैं, नहीं हैं, आम आदमी पार्टी ने क्या किया जब से वह बना। वैसे शुरुआती दौर में मैं आम आदमी पार्टी का हिस्सा था, बनाने वालों में। अरविंद केजरीवाल से भी मेरी मुलाकात हुई थी भुवनेश्वर एयरपोर्ट पे। मैं वहाँ से दिल्ली आ रहा था, वो मनीष सिसोदिया के साथ आ रहे थे और बातचीत में उन्होंने कहा था उस समय कि जो पार्टी बनाएँगे उसका नाम अन्ना हजारे पार्टी होगा। मैंने कहा था ना तैयार हुए तो क्या करेंगे? उन्होंने कहा तैयार कैसे नहीं होंगे। मैंने कहा था कि आप कॉमन मैन की बात करते हैं, आम आदमी पार्टी क्यों नहीं बनाते? वो हंस दिए। खैर वो बातें भूल गए होंगे। आम आदमी नाम जो पड़ा है मेरे कहने से हुआ, ये मैं कतई दावा नहीं कर सकता। खैर सुप्रीम कोर्ट ने आज क्या कहा अन्य बातों के साथ, उन्होंने कहा कि सीबीआई केज्ड पैरट है, यानी पिंजरे में बंद तोता। यह आठ दस वर्ष पहले भी कहा गया था। दस वर्ष से पहले जब उस समय नरेंद्र मोदी ने भी कहा था, सुप्रीम कोर्ट का हवाला देते हुए, उस समय भी कहा गया था कि सीबीआई एक तोते की तरह है और वही कहता है वही करता है जो उसके मालिक उसको आदेश देता है, यानी उस समय कांग्रेसी सरकार। और इस पर उन्होंने काफी मजाक बनाया था। आज वही बात बीच में भी कहा कि सीबीआई एक बंद तोता है। वैसे कल जो मैंने वीडियो बनाया था जिसमें प्रधानमंत्री चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के घर जाते हैं गणेश पूजा करने के लिए, और किस तरह से उसका आयोजन किया गया है, किस तरह से उसके वीडियो को बांटा गया है अपने समर्थकों के बीच में अपनी महत्ता बनाए रखने के लिए, यह तो नजर आता ही है। सीबीआई किया पूरा का पूरा न्यायालय व्यवस्था, प्रशासन और पुलिस किस तरीके से काम कर रहा है सत्ताधारी वर्ग के लिए, वह नजर आता है। केवल सीबीआई ही ना कहे, सत्ताधारी वर्ग मतलब वह नहीं कि सत्ताधारी पार्टी, वह बदलता है। दस वर्ष पहले कांग्रेस था, आगे हो सकता है फिर कांग्रेस आ जाए, हो सकता है थर्ड या फोर्थ फ्रंट आ जाए, हो सकता है आम आदमी पार्टी आ जाए, हो सकता है कोई नई पार्टी आ जाए या I N D A India आ जाए। मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं। सत्ताधारी वर्ग वह जिसके अधीन में यह राज्य सत्ता काम करती है, चाहे भारत हो, अमेरिका हो, यूक्रेन, रशिया, यहां तक कि चीन भी हो। वहां के बड़े-बड़े धनाढ्यों के लिए, उनकी संपत्ति में इजाफा करने के लिए वह कानून भी बनाते हैं, संविधान भी वही काम करता है।
पूरे विश्व भर में केवल एकमात्र संविधान बना था यूएसएसआर में उन्नीस सौ पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस के आसपास, मुझे वर्ष पूर्णतः याद नहीं है, जो उसे बहुत जबरदस्त बहसें चली थी, आम जनता के बीच में गया था, लाखों पिटीशन आए थे, महीनों तक उससे बहस चला था, हर तरीके से बात हुई थी। भारत के संविधान में जो यहाँ के कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली था उन्नीस सौ सैंतीस अड़तीस के आसपास, भारत के कुछ जनता ने कुछ लोगों को चुना था। उसके आधार पे उन्नीस सौ सैंतालीस के स्वतंत्रता के बाद से 1950 में भारत का संविधान आया। इंग्लैंड, अमेरिका से काफी कुछ लेते हुए, नकल मैं नहीं कह रहा हूँ, और काफी अच्छी भाषा में, सुंदर भाषा में लिखा गया। लेकिन उसका क्या हश्र अभी हो रहा है वो हमें नजर आ रहा है। उन्नीस सौ सैंतालीस से 1950 से अभी 2023, 24, 25 आने वाला है, में बहुत अंतर आ गया है। और खुलिया में नजर आ रहा है कि यह सत्ताधारी वर्ग जिसके हाथ में इस देश की सारी संपदा है, उत्पादन के सारे साधन है, चाहे फैक्ट्री हो, माइंस हो, समुद्र हो, हवाएँ हो, जी हाँ, उसका भी इस्तेमाल कर रहे हैं ये लोग, और सरकारी तंत्र हो। राज्य सरकार कहने के लिए एक स्वतंत्र निकाय है, एक स्वतंत्र आत्मा है जो कि सबके लिए समानता से देखती है। यह तो आपको नजर आ ही गया होगा, मैं दोहरा नहीं रहा हूँ, कल वाला वीडियो भी देख लीजिएगा। तो मैं इसी पे कहना चाहता था कि यदि सीबीआई बंद पिंजरे में तोता है तो यहाँ से कौन सी दूसरी व्यवस्था, यहाँ तक कि शिक्षा व्यवस्था, सारे के सारे सिलेबस बदल दिए गए, भगत सिंह को उसे निकाल के बाहर निकाल दिए गए, जो देश के खिलाफ करते थे अब उनके बारे में पढ़ाया जाएगा, धर्म के बारे में जबरदस्ती पढ़ाया जाएगा जो कि अवैज्ञानिक है। किसके हाथ में सत्ता और किस तरह से उसका उपयोग होता है? 20 से 25 वर्ष पहले संभव नहीं था, क्योंकि जनता में सोचने की कुछ क्षमता थी, वामपंथी शक्तियाँ कुछ ताकतवर थी। भारत के स्वतंत्र होने के बाद, कांग्रेस के बाद यह सबसे अधिक शक्तिशाली पार्टी यहाँ की सीपीआई होती थी, आज वो खत्म है। अब वामपंथ के नाम पर यह कचड़ा पड़ोस रहे हैं, कहीं से भी यह मजदूर वर्ग के लिए काम नहीं कर रहे, किसानों के लिए काम नहीं कर रहे। तो इस भयानक स्थिति में जनता अब तैयार किया जा रहा। हालाँकि अभी भी चुनाव यदि सही तरीके से होता, लेकिन मान लेते जिस तरीके से हुआ, कुल मिला के 30 से 35 प्रतिशत ही जनता ऐसी है, केवल भाजपा को ले ले तो 25 प्रतिशत से भी कम है, बाकी सब विरोधी हैं। वह सोचने की क्षमता रखते हैं। किसान आंदोलन, ट्रक आंदोलन, उसके पहले सी ए ए, एन आर सी आंदोलन, बहुत सारे अन्य आंदोलन, न्यू पे, पे स्कीम के खिलाफ आंदोलन पूरे भारत भर में लगातार चल रहे हैं।
जो यहाँ की कॉरपोरेट मीडिया उसको दबा देती है, लोगों को समझ में नहीं आता है। लेकिन उस तरह की तार्किकता समझने में कि इसके पीछे कौन है। सीबीआई आज यदि बदल जाती है सत्ता कांग्रेस की या उससे मिली जुली सरकार इंडिया बन जाती है, आपको लगता है स्वतंत्र हो जाएगी, पिंजरे से मुक्त हो जाएगी? क्या पुलिस कांग्रेस मुक्त हो जाएँगे? क्या न्यायालय मुक्त हो जाएगा? क्या भ्रष्टाचार जो कि हर जगह फैला हुआ, आप किसी लोअर कोर्ट में जाकर देखें, वहाँ की दलाल तंत्र है बिल्कुल, आम जनता की सुनवाई नहीं है, जेल में जाने को आपको मौका नहीं मिलेगा देखने के लिए। लेकिन वहाँ की स्थिति जो हम समझते हैं वह अति भयावह है। जो काल्पनिक नरक है कि कड़ाहे के तेल में डाला जाता है, उस तरह कड़ाहा तो नहीं है, गरम खौलता हुआ तेल नहीं है, लेकिन उससे कहीं कम नहीं है। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट को ना हम नकार रहे हैं ना स्वीकार कर रहे हैं, हम समझाने की कोशिश और समझने की कोशिश कर रहे हैं। वैसे ही जैसे हम आज के राज्य सरकार और उसके अन्य विभागों को समझने की कोशिश कर रहे हैं। शिक्षा विभाग, जितने भी धार्मिक संस्थान है, सांस्कृतिक संस्थान है, वह हमें केवल मूर्ख और मूर्ख बना रही है। उसी सत्ता का हिस्सा है जितने भी खेल जगत के, सिनेमा वर्ल्ड के तथाकथित रूप से बड़े बड़े हीरो हीरोइन हीरोइन खिलाड़ी वगैरह है, वो हमें मूर्ख बनाते हैं। वह सत्ताधारी वर्ग के पीछे चापलूसी करते हैं, जी हुजूरी करते हैं। वह कहीं से भी महान नहीं है। आज के डॉक्टर्स और लॉयर्स जितने भी यह लोग हैं, वो आपके लिए नहीं, वो खुद के लिए काम कर रहे हैं। कहीं भी आपको गर्त में ढकेल सकते हैं, धोखा दे सकते हैं। लेकिन इस पर रोना नहीं है कि हम बहुत बेबस बेचारे हो गए, देखो ये तो आ, बिल्कुल भयावह स्थिति आ गई, हम इसमें क्या कर सकते हैं। यदि 30% भी हमारे विरोधी हैं तो हम 65% हैं, और हम आगे बढ़ें, इन बातों को समझाएँ और एकता करें तो हम मजदूर वर्ग किसान 90% है। मजाक नहीं है, पूरे विश्व भर की यह स्थिति है। और यह सत्ताधारी यदि अमेरिकी जनता को छोड़ दे, गायब कर दे, तो अमेरिकी साम्राज्यवादी सत्ता कहीं भी सत्ता पलट सकती है। बांग्लादेश में देखा, कुछ समय पाकिस्तान में देखा, 2014 में यूक्रेन में देखा जहाँ युद्ध चल रहा है, जहाँ मौका मिला जबरदस्ती वहाँ मिलिट्री के द्वारा सत्ता पलट कर दी चिले में। और अभी हाल फिलहाल में उन्होंने खुलेआम वहाँ के सेना को बोला कि तुम विद्रोह करके वहाँ के चुने हुए जो सत्ताधारी वर्ग आए हैं उनको हटा दो। वेनेजुएला में अभी चल रहा है, हालाँकि सेना ने विद्रोह नहीं किया।
अजीबो गरीब भयावह स्थिति है। तो यदि हम जनता खड़े होते हैं तो क्या आपको लगता है कि सेना में उन पूंजीपतियों के बच्चे हैं? क्या अमेरिका में यह विद्रोह नहीं हो सकता जो अमेरिका दूसरी जगह करवा रहा है? और सही में जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा और पुलिस सेना के निचले स्तर के कर्मचारियों के मदद से हम सत्ता ले सकते हैं और उसके बाद से हम वास्तव में अपनी प्रजातंत्र बनाएंगे, ना कि उनकी प्रजातंत्र, उनकी लूटने की स्वायत्तता छूट, उनके हिसाब से कानून बने, हमारे ऊपर, हमारे मेहनत से बने हुए धन संपदा के ऊपर वो हम पर राज्य करे, जिसको हम क्या पलट सकते हैं? और हम पलटेंगे तो हम उनको लूटने के लिए नहीं, क्योंकि वो मुट्ठी भर है, उनको हम जीने का अधिकार देंगे, लेकिन इस अधिकार से उन्हें वंचित कर देंगे कि वो हमारे श्रम शक्ति का दोहन करें, हमें अपने अंदर नौकर नौकर नौकरानियों की तरह काम कर सके, किसी भी कोर्ट में जी हुजूरी करने से मुक्ति मिले, कोई भी पुलिस या प्रशासन का बड़ा से बड़ा अधिकारी हो, चाहे इंग्लैंड का हो, चाहे जर्मनी फ्रांस का हो, उसके आगे हम सर झुकाएं, जी नहीं, सर झुकाने की ही रस्म जो है उसको खत्म करें, उस सड़ांध को खत्म करें जो पूरे विश्व भर में पूरे मानव जनता के बीच में है। हम असहाय कमजोर तभी तक हैं जब तक हम इस बात को नहीं समझ लेते हैं और जब तक एकताबद्ध नहीं होते हैं। धन्यवाद दोस्तों।